महिमा कुमारी ने 3,89,92 वोट से जीत हासिल की है उन्हें वोट जो मिले है वो 7,74,581 वोट मिले है इस वक्ती बड़ी ख़वर महिमा कुमारी को ये जीत हासिल हुई है 3,89,92 मतों से भाजपा को जो वोट मिला है 7,74,581 जबकि कॉंग्रेस के दामुदर गुजर को 3,84,589 वोट हासिल हुए है तो इस तरह से बड़ी जीत इसे कहा जा सकता है राजसमन से 3,90,000 वोटों से महिमा कुमारी ने जीत हासिल कर लिए है राजसमन से इस मक्त की बड़ी खबर कॉंग्रेस के दामुदर गुजर को हरा दिया है अलकि आधिकारी घोचना होना बाकी है लेकिन ये त्या हो गया है कि राजसमन सीट भाजपा के पास ही है क्या कहेंगे कुछ सीटों पर तो लीड चार लाकी मिल रही है और कुछ सीटों पर जमानत भी जबत हो रही है क्या लगता है क्या मैसेज कहां अलाइनमेंट आउट हो रहे हैं तिक जो चुनाब जिसकी बात कर रहे हैं आप वो चुनाब एक अलग परिष्टिती का चुनाब था और उस चुनाब में हमने कम से कम फेस्टों किया आप कॉंग्रेस के प्रदेश अद्देश के स्टेडमेंट को देगी है जिसमें हाथ का सिंबल होने के वावजुद को कहते हैं कि हाथ को बोट मत दो आपने पहले अरजन बामनिया को टिक्ट दिया वो बैक हो गए उसके बाद डाम मुर्ट के माना कि मत लड़ो तो लड़ रहे तो प्रदेश अद्देश ने कैसी पार्टी का प्रदेश अद्देश देश ट्रिमिंट देता है कि आप अगर हाथ के पंजे पर बोट मत दो तो क्या इस्तिती हो सकती है हम डड़ते हैं लड़ते हैं उसके परणाम होते हैं उसको सीकार करते हैं जनता ने असोग गैलोद जी की सबसे बड़ी हारे लगातार दूसरी वार उनके पत्र की जो राजिनिती में हार हुई है इससे निश्चत रूप से असोग गैलोद जी को सबक लेना चाहिए महिमा कुमारी ने 3,89,92 वोट से जीत हासिल की है उन्हें वोट जो मिले है वो 7,74,581 वोट मिले है इस वक्ती बड़ी ख़वर महिमा कुमारी को ये जीत हासिल हुई है 3,89,92 मतों से भाजपा को जो वोट मिला है 7,74,581 जबकि कॉंग्रेस के दामुदर गुजर को 3,84,589 वोट हासिल हुई है तो इस तरह से बड़ी जीत इसे कहा जा सकता है राजसमन से 3,90,000 वोटों से महिमा कुमारी ने जीत हासिल कर लिए है राजसमन से इस मक्त की बड़ अधिकारी घोचना होना बाकी है लेकिन ये तया हो गया है कि राजसमन सीट भाजपा के पास ही है महिमा कुमारी ने 3,89,92 वोट से जीत हासिल की है उन्हें वोट जो मिले है वो 7,74,581 वोट मिले है इस वक्त की बड़ी ख़वर